Hi guys welcome back to my channel. Guys आज ना हम लाल मिर्ची पाउडर कैसे स्टोर करते हैं तो वो देखेंगे। तो मैंने ये पीस कर लाया है। तो जब भी हम ना चक्की से पीस कर लाते हैं तो ये गर्म रहता है तो इसको खुला रखना पड़ता है ताकि इसका मॉइस्चर है ना पूरा निकल जाए। तो इसको ऐसे खुला रखना पड़ता है जब भी हम चक्की से लाते हैं तब। कर और जैसे हमारे पास हींग रहता है तो ये हींग नहीं डालना होता है, ये पाउडर फॉर्म में रहता है और इसमें कुछ गेहूँ वगैरह मिलाए रहते हैं और इसमें सेंट भी नहीं रहता है, कुछ खुशबू भी नहीं रहती है हींग वाली। और कुछ ना ऐसे तो दो तीन तरह का हींग मिलता है, एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग रहता है, छोटा सा ही गड़ा रहता है लेकिन पूरा घर भर उसका सुगंध फैल जाता है। तो ऐसे ही तो ये भी वैसे ही है। तो ये जैसे वो फर्स्ट स्टेज का रहता है, वो से, ये सेकेंड स्टेज का होगा। तो ये कॉस्टली भी आता है, जैसे ये हमको है ना ये डिब्बी सस्ती गिरती है और ये नहीं क्या महंगा गिरता है। तो ये और लगभग और इसकी ना जैसे हम ऐसे खोलते हैं तो बहुत ज़्यादा घर भर सुगंध हो जाता है। तो हमें ना कभी भी उनको ना बड़े ढेले में मांग आ, मांगना पड़ता है जब भी हम आ, मिर्ची पाउडर में मिक्स करते हैं तो, ताकि हम ना जब भी मिर्ची पाउडर निकाले तो वो गड़े जो है ना ये वो हमारे सब्जी में नहीं जाना चाहिए। हम कोई भी recipe बनाते हैं उसमें नहीं जाना चाहिए, वो दिखना चाहिए। जब भी हम ये स्टोर में इसको हम स्टोर करते हैं तो जब भी हम दूसरे बर्तन में निकालते हैं, दूसरे जार में निकालते हैं मिर्ची पाउडर, तो ये ये हमें दिखना चाहिए। तो ये गड़े थोड़े बड़े होना चाहिए। तो है ना, ये हम ऐसे ही डाल देंगे इसमें और मिला भी देंगे, नहीं तो नहीं भी मिलाए तो भी चलता है। तो ऐसे दिखना चाहिए, तो है हम डाल देंगे। तो बहुत लोग नमक डालते हैं, लेकिन मैं नमक नहीं डालती हूँ, मैं ही खाली हींग ही डालती हूँ। और हींग डालने के बाद भी कभी-कभी जाले लगते ही है इसको, तो वो ना लगे इसके लिए फिर और एक हम दूसरी दूसरा उपाय करेंगे। तो गाइस जैसे कि अभी आपको कोई भी जार में भरना है और एक आध महीने के लिए, तो आप अभी भर सकते हो, क्योंकि हमें अभी स्टोर करके रखना है, बंद करके रखना है। और कभी भी है ना ऐसे जैसे कलरफुल जिन्नस रहते हैं, जैसे मिर्ची पाउडर लाल है और हमारा मसाला जो रहता है वो काला रहता है, हल्दी पीली रहती, तो जब भी ये मसाले हम स्टोर करते हैं ना तो वो प्लेस है ना ठंडी भी होना और डार्क होना, काली होना, तो उसके अंदर ना हमारे मसालों के कलर है ना बरकरार रहते हैं। तो अभी मैं भी थोड़ा सा निकाल लेती हूँ मिर्ची पाउडर और फिर मैं स्टोर करके रख देती हूँ। और गैस फिर ना आपको हींग मिलाने के बाद इसको पैक करना है ऐसे ही और कंटेनर में भर के रख देना है।
अगर आपने मिर्ची पाउडर आपका स्टील के डब्बे में ही होगा तो है ना जो प्लास्टिक की थैली है ना, वो आपको, आप इसके ऊपर चढ़ा दीजिए, ताकि जो स्टील है ना हमारा गर्मी में गर्म ना हो और ठंडी में ठंडा ना है। गर्मी में गर्म हुआ तो चलता है, लेकिन ठंडी में ठंडा हुआ तो जाले लगते हैं, तो इसकी वजह से। तो फिर है ना वो पॉलीथीन की बैग है ना, इसको पहना दीजिए और कोई भी अच्छे सुरक्षित जगह पे जहाँ पे नमी ना हो वहाँ पे रख दीजिए। तो आपके जो, और फिर हींग भी नहीं डाले तो भी चलता है। तो आपका ना जो लाल मिर्ची पाउडर है ना, उसको जाले भी नहीं लगेंगे। लेकिन हम इतने भी निश्चिंत नहीं होना चाहिए, यानी बीच बीच में देखना भी चाहिए, महीने महीने में एक आधी बार देखना भी चाहिए कि मिर्ची पाउडर कैसा है करके। तो आपको गाइज मेरा ये तरीका कैसे लगा मिर्ची पाउडर स्टोर करने का, अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you for watching.